दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बाल मनोविज्ञान से जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जैसे आपके सिद्धांत हो गए, ठीक है। सिद्धांत से रिलेटेड किसी भी एग्ज़ाम में आप चाहे TET की तैयारी कर रहे हो, चाहे UPTET का हो, चाहे CTET का हो, चाहे आगे आने वाली LIKHIT PARIKSHA की तैयारी कर रहे हो, उसमें आपके एग्ज़ाम में सिद्धांत से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अक्सर इसमें प्रॉब्लम ये हो जाती है कि हम कई चीज़ों को भूल जाते हैं। तो उसी के आधार पर हमने आज ऐसी ट्रिक तैयार की है जिसे आप देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से उसे याद कर सकेंगे। दोस्तों, आपको करना क्या है, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और दोस्तों, हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए, सबसे पहले क्या चीज़ है कि पियाजे के अनुसार बौद्धिक एवं संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं को याद करने की ट्रिक। देखिए, जो जीन पियाजे हैं, तो जीन पियाजे में क्या होता है, उनसे ये पूछ लेता है कि जीन पियाजे के अनुसार उनके संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं। तो अक्सर हम लोग कभी-कभी कुछ लोग को याद होता है, कुछ लोग भूल जाते हैं, लेकिन हम आज आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताएंगे जिसको याद करने के बाद आप ये कभी भी भूल नहीं पाएंगे। देखिए ट्रिक क्या है, ट्रिक ये है कि सबने पूरी की मूर्ति आपकी। देखा, ये है आपकी ट्रिक, मतलब कि सबने पूरी की मूर्ति आपकी। आप इसको अगर याद कर लेते हैं तो आप कभी भी इसके बारे में कभी भी भूल नहीं पाएंगे। वो कैसे, आइए देखते हैं आगे। सबसे पहले लिखा है सबने। सबने से हम क्या बना सकते हैं, सबने से हो सकता है संवेदी प्रेरक अवस्था। ये अवस्था का समय कब से कब तक होता है, जीरो से लेके दो वर्ष तक, ठीक है। ये हो गया आपका सबने से। अब नेक्स्ट आ जाता है पूरी, ठीक। अब पूरी से हम क्या बना सकते हैं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कब से कब तक होती है, दो वर्ष से लेके सात वर्ष तक, ओके। फिर नेक्स्ट है मूर्ति। मूर्ति से क्या होता है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये होता है सात वर्ष से लेके ग्यारह वर्ष तक। नेक्स्ट आ जाता है आपकी। अब देखिए दोस्तों, आपकी से क्या बनाया जा सकता है, आपकी से औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था होती है और औपचारिक संक्रिया अवस्था की जो समय अवधि है वो ग्यारह वर्ष से लेके पंद्रह वर्ष तक होती है, ठीक है। तो ये जीन पियाजे के जो है चार प्रमुख संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं हैं। आप अगर ये ट्रिक याद कर लिए होंगे तो आपको मैं श्योर कह सकता हूँ आप कभी भी इसे भूल नहीं पाएंगे, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट ट्रिक की ओर चलते हैं। देखिए अगला ट्रिक ये है पावलाव से। आपके एग्जाम में पावलाव से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे ये पूछ लिया कि पावलाव द्वारा प्रतिपादित प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं। अगर इस तरह से अगर क्वेश्चन आ गया आपके, आपसे मान लीजिए बीच में से कोई भी पूछ लिया, जैसे शास्त्रीय अनुबंध हो गया, संबंध प्रत्यावर्तन का पूछ लिया, पूछा गया कि किसका सिद्धांत है, आप भूल गए, तो आपको इसी चीज़ को तैयार करने के लिए हमने क्या किया है, एक ट्रिक तैयार की है। तो आप देखिए ट्रिक क्या चीज़ है वो।
ट्रिक ये है कि अनुकूलित अनुक्रिया के शास्त्रीय अनुबंधन से संबंध का प्रतिस्थापक, ठीक, ये एक ट्रिक है। ये आपको थोड़ा सा देखने में बड़ा लग रहा होगा, लेकिन आप इसको जब थोड़ा समझेंगे तो आपको ये बहुत आसान लगने लगेगा। वो कैसे, आइए हम आपको बताते हैं। जैसे पहला है अनुकूलित अनुक्रिया, ठीक, ये आपका जो पहला पार्ट था यहाँ से लेके यहाँ तक का। अब हम इससे क्या बन सकता है, कौन सा सिद्धांत बनेगा, इससे बनेगा अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, ठीक। ये आपके फॉर्मूला का पहला पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट क्या है, देखिए शास्त्रीय अनुबंधन। शास्त्रीय अनुबंधन से क्या बन सकता है, ये शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत भी किसका है, ये पावलोव का है, ठीक। नेक्स्ट है संबंध। अब देखिए यहाँ पे जो है हमारा फॉर्मूला में यहाँ था ना शास्त्रीय अनुबंधन हो गया, अब यहाँ पे आ गया संबंध। अब संबंध से क्या होता है, संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, ये भी हमारा किसका है, पावलोव का है। अब नेक्स्ट आता है प्रतिस्थापक, ठीक। अब प्रतिस्थापक से क्या बनता है, प्रतिस्थापक का सिद्धांत किसने दिया था, पावलोव ने। तो आपने अगर ये सूत्र इसको अगर पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा, तो आपको ये चारों चीज़ को याद करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, ठीक है दोस्तों। तो अब आइए चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ, वो है थॉर्नडाइक। देखिए हमारा थर्ड फार्मूला ये है थॉर्नडाइक से। थॉर्नडाइक एक ऐसे मनोवैज्ञानिक है जिनसे मतलब क्या होता है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो। तो आइए देखते हैं इन्होंने क्या, हम इसके सिद्धांतों को कैसे याद कर सकते हैं। सबसे पहले तो इनका है प्रयास, प्रयत्न, भूल से संयोजन अधिगम ने एसआर से संबंधित उद्दीपन अनुक्रिया को बहुखंड का प्रशिक्षण दिया। <clears throat> देखिए दोस्तों, ये ट्रिक आपको थोड़ा सा लंबा जरूर लग रहा होगा, लेकिन ये क्या है कि इन्होंने इतने ढेर सारे सिद्धांत दिए हैं जिसके कारण से हमें इसको ट्रिक को थोड़ा बड़ा बनाना पड़ा। अब देखिए ट्रिक को और कैसे इसको सरल किया जा सकता है। जैसे अब हमारा ये था पहला प्रयास। <clears throat> प्रयास से क्या होता है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसका है, थॉर्नडाइक का। ओके, ये है इनका पहला। अब नेक्स्ट है प्रयत्न। प्रयत्न और भूल का सिद्धांत किसका है, थॉर्नडाइक का है, ठीक। ये हुआ आपका सेकंड। अब थर्ड नंबर है संयोजन। संयोजनवाद का सिद्धांत किसका है, ये भी है हमारे थॉर्नडाइक का है, ठीक। इसमें बहुत सारे कंफ्यूजन हो जाते हैं, जैसे एग्जाम में आपके दे दिया गया संयोजनवाद का सिद्धांत किसका है, तो बहुत लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं कहीं स्किनर का है, कुछ लोग पावलोव का है। अगर आपका ये फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर आप इसे पढ़ लेते हैं तो आप इसे कभी नहीं भूलेंगे, ठीक। तो अब देखिए संयोजनवाद का सिद्धांत किसका है, थॉर्नडाइक का। अब आगे आ जाते हैं अधिगम। अधिगम का बंध सिद्धांत। अधिगम का बंध सिद्धांत किसका है, ये भी है थॉर्नडाइक का। अब अगला क्वेश्चन आता है, जैसे आपका अगला इस टाइम में आ गया SR theory, most important topic होता है। आपके किसी भी TET, CTET या किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है एसआर थ्योरी। पूछा जाता है एसआर थ्योरी के जन्मदाता कौन है, तो एसआर थ्योरी के जन्मदाता भी हैं थॉर्नडाइक, ठीक है, आप इसको याद कर लीजिएगा।
फिर अगला आता है संबंधित। संबंधित में क्या होता है? संबंधवाद का सिद्धांत। संबंधवाद का सिद्धांत किसने दिया है? ये भी दिया है थार्नडाइक ने। फिर नेक्स्ट आता है उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत। उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत भी कौन दिया है? थार्नडाइक ने ही दिया है, ठीक है। ये आप देख रहे होंगे फार्मूला से हम इसको हम टिक किए हैं सब लास्ट में, ठीक है। संबंधित है, ठीक है। संबंधित से क्या था? संबंधवाद था। उद्दीपन अनुक्रिया से क्या हो गया है? उद्दीपन का, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत हुआ। अब आगे आ जाते हैं बहुखंड बुद्धि का सिद्धांत। बहुखंड वाला भी आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा। तो बहुखंड बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था? थार्नडाइक ने दिया था। अब लास्ट बचा है हमारा प्रशिक्षण। प्रशिक्षण में क्या होता है? प्रशिक्षण अंतरण का सर्वसम अवयव का सिद्धांत। ये थोड़ा सा आप लोग इसमें बड़ा लग रहा होगा ये वाला आपको सिद्धांत, लेकिन ये बहुत ऐसा नहीं है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा भी गया है। तो आप इसको तो, इसको कहीं आप याद कर लीजिएगा। इसको कहते हैं प्रशिक्षण अंतरण का सिद्धांत या सर्वसम अवयव का सिद्धांत, ठीक है। आपको ये दोनों मिक्स करके पूछ सकता है या किसी एक खंड में भी पूछ सकता है, तो आप इसको याद रखिएगा, ये भी है थार्नडाइक का। तो दोस्तों ये थे हमारे थार्नडाइक के जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे, उससे रिलेटेड था। अब आइए लास्ट चलते हैं मैस्लो की ओर। देखिए मैस्लो ने कौन-कौन से सिद्धांत प्रतिपादित किए थे। तो मैस्लो का था आत्मज्ञान की मांग की पूर्ति स्वयं से होगी। देखिए हमने इसके लिए एक ट्रिक बना रखी है। अगर मैस्लो से आपका कोई भी क्वेश्चन आया कि मैस्लो का बताइए कौन सा सिद्धांत है, तो आप किस तरह से याद कर सकते हैं, उसके लिए भी हमने एक ट्रिक बनाई है। ट्रिक ये है कि आत्मज्ञान की मांग की पूर्ति स्वयं से होगी, ठीक। अब इसको हम कैसे Siddhant के आधार पर रख सकते हैं? Siddhant के आधार पर ऐसे रख सकते हैं कि जैसे आत्मज्ञान से क्या होता है कि आत्मज्ञान का सिद्धांत, ये किसका हो गया हमारा, मैस्लो का हो गया, ठीक है। फिर अगला है मांग की पूर्ति, ये किसका है, ये भी हमारे मैस्लो का है। इस सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है, आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक। कभी-कभी मांग का सिद्धांत आपके एग्जाम में ये आ गया कि आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत किसना है, किसका है, तो आप इसे क्या बताएंगे, मैस्लो का है, ठीक। नेक्स्ट आ जाते हैं स्वयं। अब स्वयं से क्या बनेगा, स्वयथार्थीकरण अभिप्रेरण का सिद्धांत, ये भी किसका है, मैस्लो का है। तो ये जो तीन इनके मुख्य सिद्धांत है ये बहुत बार पूछे जाते हैं, इसको आप इस ट्रिक के माध्यम से याद कर लीजिए, चाहे तो आप अपने तरीके से भी याद कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट Tricks. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और हाँ, जिन्होंने हमारे नए व्यूअर्स हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और हम आपके लिए बहुत ही जल्द और नए नए वीडियो लेते आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।